जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर भगवान जी की, जय श्रावण मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस वर्ष 2022 में श्रावण मास 14 जुलाई से आरंभ हो रहा है। श्रावण मास 14 जुलाई 2022 से लेकर 12 अगस्त 2022 तक रहेगा। तो आज से हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रावण मास महात्म्य की परम सुंदर कथाएं कि जिनको सुनने मात्र से भगवान श्री शिव शंकर जी की अनंत कृपा को प्राप्त किया जा सकता है और जिन पर भगवान शिव की कृपा हो जाती है उन भक्तों के जीवन में सुख संपत्ति आनंद आ जाता है। उस परिवार में हमेशा खुशियां बनी रहती हैं जो श्रावण मास में भगवान शिव की भक्ति करते हैं और श्रावण मास महात्म्य की कथाओं को सुना करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आपको बताने जा रहे हैं कि श्रावण मास में विशेष रूप से आप पांच कार्य प्रतिदिन करें। सबसे पहली बात तो ये है कि श्रावण मास में आप प्रातः जल्दी उठकर स्नान करें। सूर्य निकलने से पहले स्नान किया जाए तो बहुत उत्तम माना जाता है। दूसरी बात, श्रावण मास में भगवान शिव की कृपा को प्राप्त करने के लिए प्रतिदिन शिवलिंग पर जल, दूध, शहद, गंगा जल ये आप जरूर चढ़ाएं या इसमें से जो भी आपको मिले वो आप अवश्य चढ़ाएं। इससे भगवान की कृपा मिलती है। और पूजा के समय आप शिवलिंग पर बिल्व पत्र और पुष्प आदि अवश्य चढ़ाएं। भगवान शिव को चंदन समर्पित करें। ये आप करेंगे तो भगवान शिव की आपको कृपा मिलेगी। तीसरी बात, श्रावण मास में प्रतिदिन आप ओम नमः शिवाय इस मंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। इससे भगवान शिव बहुत प्रसन्न होते हैं। चौथी बात, श्रावण मास में आप प्रतिदिन श्री शिव महापुराण की कथा को अवश्य सुनें या आप श्री शिव महापुराण की कथा को पढ़ भी सकते हैं। पांचवी बात, श्रावण मास में प्रतिदिन श्रावण मास महात्म्य की कथाओं को आप अवश्य सुनें या पढ़ें। दोनों का बराबर फल बताया गया है। तो अब हम आपको श्रावण मास महात्म्य के पहले अध्याय की कथा को सुनाने जा रहे हैं। पूरी श्रद्धा भावना से सुनें, क्योंकि पूरी श्रद्धा भावना से सुनी गई कथा का अनंत गुना पुण्य फल मिल जाता है। भगवान ऐसे भक्तों से प्रसन्न होते हैं जो पूरी श्रद्धा भावना से कथा सुनते हैं। तो श्रावण मास महात्म्य के पहले अध्याय की कथा इस प्रकार है। बोल श्री गौरी शंकर भगवान की जय। बोल श्रावण मास महात्म्य की जय। अब पहला अध्याय। शौनक जी महाराज श्री सूत जी महाराज जी से कहने लगे हैं कि हे महाभाग, आपके मुख से अनेक कथाएं सुनी हैं, लेकिन अनेकों कथाएं सुनते हुए भी मुझे तृप्ति नहीं हुई। फिर भी कुछ न कुछ सुनने की इच्छा बढ़ती जाती है, क्योंकि भगवान की कथाएं मन को अति प्रिय लगती हैं। भगवान की कथाओं को सुनने मात्र से भगवान के चरणों में प्रेम हो जाता है। हे मुनिवर, जिसके सुनने मात्र से मेरी अन्यत्र श्रवण करने की इच्छा ना हो, ऐसी कोई कथा आप सुनाने की कृपा कीजिए। शौनक जी के इन वचनों को सुनकर श्री सूत जी महाराज कहने लगे हैं कि आप सब मुनिगण ध्यान लगाकर सुने, पूरी श्रद्धा भावना से सुने। आपके कहने से मैं प्रसन्न हूँ और आपके लिए मुझे कोई भी बात गुप्त नहीं रखनी है। मैं आपको पूरी तरह से कथा सुनाऊंगा। हे मुनिवर, दंभ रहित होना, आस्तिक बुद्धि होना, शठता ना होना, परमात्मा में भक्ति होना, सुनने की इच्छा होना, नम्रता होना, ब्राह्मण भक्त होना, सुशील स्वभाव का होना, धैर्य बुद्धि होना, पवित्रता होना, तपस्वी होना, दोषारोपण रहित होना, ये बारह गुण सुंदर श्रोता के कहे गए हैं। जिन श्रोताओं में ये गुण होते हैं उन पर भगवान की अनंत कृपा होती है। हे मुनिगण, वे सब गुण आप सब लोगों में हैं ही हैं, इसलिए मैं प्रसन्न भाव से तत्व की बात को कहता हूँ, आप इसे श्रद्धा भावना से सुनिए। एक बार की बात है, भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी ने सनत कुमार जी से कहा कि हे सनत कुमार, हे सुव्रत, हे ब्रह्मा के पुत्र, आपकी सेवा भक्ति से प्रसन्न हो मैं आपसे अत्यंत गुप्त रहस्य की बात कहूँगा। बारह महीनों में श्रावण मास मुझे अत्यंत प्रिय है। श्रावण मास से बढ़कर मुझे और कोई प्रिय मास नहीं है। जो श्रावण मास का महात्म्य सुनने योग्य हो जाने के कारण इस मास का नाम श्रावण हुआ है। पूर्णिमा को श्रवण नक्षत्र के योग हो जाने से भी मास का नाम श्रावण कहा। जो श्रवण मात्र से सिद्धि को देने वाला है उसे श्रावण मास कहते हैं। अर्थात भगवान की पवित्र कथा को श्रद्धा भावना से जो सुनता है, जो श्रवण करता है, उससे भगवान की कृपा मिलती है। श्रद्धा भावना से सुनने के कारण, श्रद्धा भावना से श्रवण करने के कारण इसे श्रावण नाम से कहा गया है। आकाश के समान स्वच्छ हो जाने से नभा नाम कहा। उस मास के धर्मों की गणना करने के लिए भूमि पर कौन समर्थ हो सकता है? अर्थात श्रावण मास की महिमा का वर्णन करने में कोई भी समर्थ नहीं है। जिसके संपूर्ण फलों को कहने के लिए ब्रह्मा जी हुए हैं, जिस श्रावण मास के महात्म्य को देखने के लिए देवराज इंद्र हुए हैं, भगवान अनंत ने जिसके फल को कहने के लिए दो सहस्त्र जीवा धारण की। अधिक कहने से क्या लाभ है? इस श्रावण मास को देखने तथा कहने में किसी की भी सामर्थ्य नहीं हो सकती। हे मुनिवर, अन्य मास इस मास की सोलहवीं कला को भी प्राप्त नहीं कर सकते हैं। संपूर्ण मास व्रत रूप हैं। सारा श्रावण मास धर्म रूप है। इस श्रावण मास में कोई भी दिन व्रत शून्य नहीं देखा गया।
इस मास में सब तिथि व्रत वाली हैं, इसलिए हे मुनिवर, श्रावण मास में जो भक्त श्रद्धा भावना से मेरी भक्ति करते हैं, उन भक्तों के ऊपर मैं अत्यंत प्रसन्न हो जाता हूँ। साधारण दिनों में जो मनुष्य मेरी भक्ति करते हैं, उन पर मेरी कृपा अवश्य होती है, लेकिन जो श्रावण मास में थोड़ी सी भी मेरी भक्ति करते हैं, उन भक्तों की सभी इच्छाओं को मैं पूरी कर देता हूँ, उन भक्तों की सभी मनोकामनाओं को मैं पूरी कर देता हूँ, क्योंकि श्रावण मास में की गई भक्ति मुझे अत्यंत आनंद देने वाली है। आज भगवान शिव शंकर जी महाराज जी के इन वचनों को सुनकर सनत कुमार जी ने कहा है कि हे भगवान, आपने जो ये कहा कि इस मास में कोई भी दिन व्रत शून्य नहीं है, प्रतिदिन व्रत होते हैं, इस महीने में तिथि भी कोई व्रत शून्य नहीं है, तो हे महादेव जी, हे शिव शंकर भोलेनाथ, हे श्रेष्ठ, उसको आप मुझसे कहें कौन तिथि में कौन व्रत होता है तथा किस वार में कौन सा व्रत होता है, उस व्रत का अधिकारी कौन है, फल क्या है और विधि क्या है, किस किस ने पहले इन व्रतों को किया है, उद्यापन की विधि कौन सी है, देवता कौन है, पूज्य कौन है, पूजन सामग्री कौन सी होती है, प्रधान पूजन किसका किया जाता है, जागरण विधि कौन सी है, किस व्रत का कौन सा समय है। हे प्रभु, वह सब आप मुझे विस्तार सहित बताने की कृपा कीजिए। श्रावण मास आपको सबसे प्रिय मास कैसे हुआ, किस कारण श्रावण मास आपको अधिक प्रिय हुआ है, ये सारी कथा सुनने की मेरी अत्यंत इच्छा हो गई है। आपने श्रावण मास की महिमा को अभी कुछ ही कहा है, लेकिन इस महिमा को सुनकर मेरे मन में ये इच्छा जागृत हुई है कि श्रावण मास के सभी धर्मों का पालन मनुष्य किस प्रकार कर सकता है, तो उन सभी धर्मों के पालन की आप सारी कथा सुनाइए, ताकि आगे आने वाले कलयुग के सभी लोग भी इस श्रावण मास में आपकी भक्ति करके आपकी कृपा को प्राप्त कर सकें। हे प्रभु, आप सब पर कृपा करने वाले हैं, आपने सदा ही हम पर कृपा की है। हे प्रभु, आप मुझे ये भी बताने की कृपा कीजिए कि किस कारण से श्रावण मास को पवित्र से भी पवित्र कहा गया है। इस श्रावण मास में कौन-कौन से अनुष्ठान करने योग्य हैं। हे प्रभु, आप सब बातें विस्तार से बताने की कृपा कीजिए। आपके समक्ष मुझ मूर्ख को प्रश्न करने का कितना ज्ञान हो सकता है। मैंने जो कुछ बातें आपसे पूछी हैं, उसके अलावा भी जो कुछ रह गया हो, वो सब बातें विस्तार से कहने की कृपा कीजिए, क्योंकि हम सब अज्ञानी हैं, आपकी शरण में आए हैं। हम सब ये चाहते हैं कि हमारा उद्धार हो जाए, हम आपके चरणों की भक्ति को प्राप्त करना चाहते हैं। और हे प्रभु, हमारे मन में एक और इच्छा है कि आने वाले कलयुग में जब सबकी आयु कम रह जाएगी, लोग धन संपत्ति से विहीन हो जाएंगे, धन की सबके पास कमी रहेगी, सभी माया मोह में पड़े रहेंगे, तो उस समय उनका उद्धार कैसे हो सकता है? वो सब बातें आप बताने की कृपा कीजिए। आने वाले कलयुग में मनुष्य मात्र किस प्रकार सुख संपत्ति आनंद को प्राप्त कर सकता है, किस प्रकार उनका उद्धार होगा, कौन कौन से शुभ कर्म करने से उनको आपकी प्राप्ति होगी और कौन कौन से शुभ कर्म करने से उनके जीवन से दुख इत्यादि भाग जाएंगे। हे प्रभु, वैसे तो आप सब पर कृपा करते हैं, आपकी कृपा सब पर हमेशा बरसती रहती है, लेकिन फिर भी आज आप हम पर इतनी अवश्य कृपा कीजिए कि हमारी सभी शंकाओं का समाधान कीजिए। विस्तार सहित श्रावण मास की कथा को हमें सुनाने की कृपा कीजिए, क्योंकि हम सब आपकी शरण में आए हैं और जो आपकी शरण में आ जाते हैं उनके ऊपर आपकी कृपा अवश्य हो ही जाती है। तो यहीं पर श्रावण मास महात्म्य के पहले अध्याय की कथा का विश्राम होता है। अगले अध्याय में आप सुन पाएंगे कि भगवान शिव शंकर जी महाराज किस प्रकार सनत कुमार जी को श्रावण मास महात्म्य की कथाओं को सुनाना आरंभ करते हैं। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की श्रावण मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय श्रावण मास महात्म्य की। ओम नमः शिवाय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।